हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का Udhampur Srinagar Baramulla rail link project की अपडेट में। आज की इस वीडियो में मैं आपको USBRL project के ऊपर बन रहे sawalkote railway station की अपडेट देने जा रहा हूं। sawalkote railway station ऐसा रेलवे स्टेशन है जिसके ऊपर काम अभी ऑलमोस्ट 90% रह रहा है और इस स्टेशन के ऊपर आज मैं आपको लेकर चलूँगा और दिखाऊंगा कितना कुछ काम यहाँ पर हो चुका है, कब तक ये स्टेशन बनकर तैयार हो जाएगा और वाकई में इस स्टेशन के यहाँ पे बन जाने के बाद कब यहाँ पे जम्मू से श्रीनगर की डायरेक्ट जो रेलवे कनेक्टिविटी है वो मिल पाएगी। तो इससे पहले कि मैं वीडियो को शुरू करूं, अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हैं और इसी तरीके की अपडेट देखना चाहते हैं, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी इस अपडेट को। तो दोस्तों usbrl project यहाँ पे टोटल 272 किलोमीटर लंबा प्रोजेक्ट है, जिसके अंदर काम अभी katra banihal सेक्शन पे किया जा रहा है। और एक तरफ जहाँ पे पूरे usbrl के अंदर 95% तक काम कंप्लीट हो गया है और वहीं दूसरी तरफ यहाँ पे sawalkote railway station के ऊपर ऑलमोस्ट अभी 90% तक काम अगर मैं देखूं तो यहाँ पे रह रहा है। दिखाता हूँ अपडेट, लेकिन इससे पहले कि बता दूं, sawalkote railway station northern railway के Udhampur Srinagar Baramulla rail link project के अंदर आता है और ये नॉर्थन रेलवे के फिरोजपुर डिवीजन में पड़ता है। तो चलिए सबसे पहले प्रोग्रेस दिखा देता हूँ आपको रेलवे स्टेशन की। तो दोस्तों पिछली अपडेट में मैंने आपको दिखाया था प्रोजेक्ट के ब्रिज नंबर 60 के ऊपर यहाँ पे ट्रैक लेइंग का काम जो है वो स्टार्ट हो गया था और अब यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो प्रोजेक्ट का जो ब्रिज नंबर 60 है इसके ऊपर प्लेटफॉर्म बनाने का काम किया जा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो गर्डर लॉन्चिंग का काम है वो अभी आप लोग कह सकते हैं ब्रिज के आधे हिस्से में रह रहा है और आधे हिस्से में पूरा कर लिया गया है। और जो आधे हिस्से में काम पूरा हुआ था उसके यहाँ पे ऊपर प्लेटफॉर्म बनाने का काम ऑलमोस्ट यहाँ पे कंप्लीट होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि कंक्रीट फिलिंग का काम हो चुका है। ट्रैक लेइंग के लिए यहाँ पे ऑलमोस्ट जो यहाँ पे स्ट्रक्चर है वो तैयार कर लिया गया है। और यहाँ पे आप लोग स्टेशन की तरफ बढ़ेंगे तो अभी गर्डर लॉन्चिंग का काम चल रहा है और स्टेशन की साइड में आप लोग देखेंगे तो ट्रैक लेइंग का काम अभी नहीं किया गया है। वैसे स्टेशन की साइड में अभी प्लेटफॉर्म बनाने का काम किया जाएगा, लेकिन इससे पहले यहाँ पे अभी स्टेशन की बिल्डिंग भी तैयार करनी है। स्टेशन की जो बिल्डिंग है, यानी जो मेन बिल्डिंग है स्टेशन की, वो अभी तैयार नहीं हुई है। sawalkote railway station की जो मेन बिल्डिंग होने वाली है, यहाँ पे इसके बिल्डिंग के लिए यहाँ पे पाइलिंग का काम कंप्लीट कर लिया गया है, पाइल कैप तैयार किया जा रहा है। आपकी भाषा में कहूँ तो यहाँ पे अभी जो स्ट्रक्चर है रिंग का वो तैयार कर लिया गया है और कंक्रीट फिलिंग का काम किया जाएगा, यानी स्टेशन का बेस तैयार किया जा रहा है, बिल्डिंग अभी बनाई जाएगी। और इसके लेफ्ट साइड में आप लोग देखेंगे तो एक और बिल्डिंग यहाँ पे रेलवे परिसर की तैयार की गई है। और यहाँ पे जो लेफ्ट साइड में टनल है उसके अंदर भी अभी काम रह रहा है, लेवलिंग का काम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है और अभी इस पूरे हिस्से में ट्रैक लेइंग का काम, इलेक्ट्रिफिकेशन का काम और सिग्नलिंग सिस्टम का काम किया जाना है। तो अभी आप लोगों ने देख लिया किस तरीके के यहाँ के विजुअल्स हैं। अब आप लोग अंदाज़ा लगाइए कि इस रेलवे स्टेशन को बनने में कितना समय लगने वाला है। देखिए यहाँ पे जो मिड 2024 की डेडलाइन मैंने आपको अभी रिसेंटली फाइनल डेडलाइन की जो अपडेट मैंने आपको दी थी उसमें मैंने आपको बताया था, जी हाँ मिड 2024 हो जाएगा इस प्रोजेक्ट के यहाँ पे जम्मू से श्रीनगर की डायरेक्ट रेलवे कनेक्टिविटी को मिलते हुए, क्योंकि यहाँ पे अभी सावलकोट और ब्रिज नंबर 60 के ऊपर काफ़ी हद तक काम रह रहा है और यहाँ पे काम भी काफ़ी तेज़ी से किया जा रहा है। पिछली प्रोग्रेस के मुकाबले यहाँ पे पिछली वीडियो के मुकाबले इस वीडियो में काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस आई है और यहाँ पे काफ़ी बढ़िया काम किया गया है और काफ़ी तेज़ी में काम किया गया है। चलिए आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही अपडेट्स देखने के लिए, और अपने दोस्त।